पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को जरूर देखें क्योंकि इसमें हम आपको बताएंगे बहुत ही आसान सा एक है जो की बहुत शक्तिशाली वशी करण मंत्र है जिससे आप किसी इस्तरी को, किसी लड़की को अपने वश में कर पाएंगे तो अगर आपके जीवन में कोई ऐसी इस्तरी है जिसे आप बहुत प्यार करते हैं लेकिन वो आपकी लाइफ में नहीं आ रही है और आप चाहते हैं कि वो आपकी जीवन में आ जाए हमेशा के लिए या फिर कोई ऐसी इस्तरी है जो आप से रूठी हुई है जिसे आप वापस अपनी जिन्दगी में पाना चाहते हैं तो भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं आपको इसके लिए करना क्या है आपको चाहिए होंगी दो लहसुन की कलियां इस तरह से दो लहसुन की कली ले लीजिए और उसके बाद आपको इसे बांधना है काले धागे में जी हां काला धागा ले लीजिए पतला वाला काला धागा भी ले सकते हैं जो की सिलाई में इस्तमाल होता है और उसके बाद आपको इस तरह से लहसुन स इसमें गांठे लगा लेनी है लेसुन पर जब आप इसको लपेटेंगे धागे को तो इसे अच्छे से बांद दीजे और बांदने पर क्या होगा कि ये लेसुन की माला बन जाएगी लेकिन आपको सिर्फ दो ही लेसुन की कलिया लेनी है जादा नहीं लेनी है इसका इस्तमा लेनी है आपको जो की फूल हो जिसमें मतलब तूटी हुई या पर खंडित लॉंग नहीं लेनी है ये वाली लॉंग लेकर आपको इसमें धागे में इसको बांध देना है तो काले धागे में मैं इसको बांध रही हो भी जब यह आप इसमें बांध देंगे उसके बाद आप का ये उपाई करने के लिए आपको एक मंत्र बोलना होगा ये मंत्र जो है वो बहुत आसान है मंत्र मैं आपको बता देती हूँ क्या है मंत्र आप लिख लीजे और ये मंत्र आपको सही तरीके से इसका उचारण करना है क्योंकि मंत्र जो है वो सबसे ज़ादा इसमें महत्पूर्ण है अगर आप मंत्र सही से बोलेंगे तो ये आपका काम करेगा और तुरंट आपको इसका असर देगने को मिलेगा आप इस तरह से इसकी माला बना लेजे दो लसन और दो लॉंग की काले धागे में अच्छे से लपेट कर इसके बाद आपको करना क्या है किसी भी इस्तरी को चाए वो दुनिया में कहीं पर भी हो पल भर में आप उसे अपने बश में कर पाएंगे दो लसन और दो लॉंग से आप इसे बाद रहे हैं तो वो इस तरह भी आपके प्यार में बंद जाएगी और आपके जीवन में इस तरह से आजाएगी कि आप खुद सोचने लग जाएंगे कि ऐसा क्या हुआ क्योंकि ये उपाए बहुत ही ज़ादा कारगर है बुदवार के दिन आपको इसे करना है आपके घर के पास आप पहले देख लीजिए कहीं पर अगर नीम का पेड़ है तो नीम के पेड़ के पास आपको जाना है और इसको इस टोटके को आपको वहाँ पर बांद देना है मैंने याँ पर एक कील भी रखी हुए आप एक कील ले सकते हैं कील आपको पेड़ में डालनी है यानि पेड़ में इसे खोब डाल दीजिए और उसके बाद इस माला को यह जो लॉंग और लसन की हमने माला बनाई है इसे आपको इस कील के दोरा उस नीम के पेड़ में बाद देना है यह लसन का जो उपाय है यह बहुत जल्दी काम करता है आप इस मंत्र को बोलेंगे ओम एम अमुक रीम स्वाहा अमुक की जगे पर आप उस लड़की का नाम बोलिए इस लड़की को आप वश में करना चाहते हैं अपने मन में आपको उसकी चाया याने की अगर आपके पस कोई फोटो नहीं है या अगर आप फोटो रखते हैं अपने पास तो आप उसकी फोटो देखिए उसके बारे में सोचिए उसका विचार करिए और इस माला को ले जाकर आपको नीम के पेड़ में लगा देना है याद रखिए यह आपको उपाय करना है बुद्वार को सुबह सुबह कीजिए इसे सूरियोदय से पहले आपको करना है और सूरियोदय से पहले ही आपका मंत्र खतम हो जाए 108 उसे आप से आप कीजिएगा ताकि जब आप पहुँचे नीम के पेड़ के पास तो वहाँ पर आपको कोई देखने ना पाए अगर आपको कोई टोकता है तो आप पीछे पलट कर मत देखिएगा आप बस इस माला को नीम के पेड़ में लगा कर बांध कर अपने घर वापस आ जाएगे एक दिन के अंदर-अंदर वो इस्तरी आपके वश में होगी आप जिसको अपना बनाना चाहते हैं जिसको आपने अपने मन में बसा रखा है वो 100% आपके जीवन में आ जाएगी वो इस्तरी आपके प्यार में पागल हो जाएगी बिना आपके आपके कुछ कहें सिर्फ इस उपाय को करने से आप अपने सालों साल पुराने प्यार को भी अपने जीवन में वापस ला सकते हैं अगर वो आपका खोया हुआ प्यार है तो ये उपाय तो आप तुरंत ही कर डालिए क्योंकि इससे आपको बहुत जल्दी आपका प्यार वापस मिल जाएगा और अगर किसी और इस तरी को आप अपने वश में करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप इसका इस्तवाल कर सकते हैं अब आप इसे कीजिए अगर आपको लगता है कि कोई परिशानी आ रही है कोई समस्या आ रही है तो आप हमें कॉल कीजिए गुरु जी आपकी हर समस्या का हल करेंगे हमारे वीडियो को आपने देखा भक्तों उसके लिए आपका धन्यवाद आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपके पास सारे वीडियो सबसे पहले पहुचेंगे धन्यवाद भक्तों